ओफिस मां कलिक साथे आने बार फ्रेंड साथे तो आपणे इंगलिश मां वात करिये चिये बट हवे वात आवेचे घरना काम काच करता करता इंगलिश मां बोलू अने एज घरना काम ने इंगलिश मां कई रीते व्यक्ते करवा इने के वाम आवे चे household chores So, without wasting time, let's start learning My name is Grishma and welcome to my channel Grishma's Class So, here we are starting Our first phrase is Wipe the table Wipe the table अटले के table ने साफ करू Table ने लूच हूँ The table is dusty, so please wipe the table Second phrase is To do the dish or rinse the dish or wash the dish जियारे आपड़े वासण घसवानी वात आवे छे तो एज वासण ने जियारे आपड़े भणता था त्यारे तो आपड़े एवो वर्ड सिखेला Utensil परण इहीं तमें एवो नती बोली सकता कि Utensil clean करो और clean the utensil So, तमारे आउज बोलवू पड़ से Do the dishes or rinse the dishes Please do the dishes after finish your lunch हवे, next point आवे छे कच्रो वाडवानी Swip the floor Swip, एटले के वाडवू त्यारे आपड़े कोई नेवो केवू आईके कच्रो वाड़ी लेजो त्यारे आपड़े एवो कहसू Please sweep the floor As it is dirty Next point छे पोतू करवानू कच्रो वाडवा पछी Definitely आपड़े पोतूच करिये छी है पोतू करवूने आपड़े Mop the floor एवो कहसू Yesterday I mopped the floor Today Please you do गईकाले में पोतू करिये तू आजे तमें करिये आपो So now कच्रो वाड़ाई गियो पोतू धेई गियो हवे क्यारे क्यारेक आपड़े floor ने दोता पणो ओई ए ने घर ने टाइल्स ने आपड़े धोई ए छी है आपड़े पन कोई ने एवो कही सकिये अथवा आपड़े एवो वीचारी सकिये ना कि किच्चेन इस सो डर्टी Please wash the floor Prepare the mill एटले के जमवानू बनाओ अहीं तामें फूड ने cook करवू Means cook the food एवो बोलवा करता Prepare the mill आउँ बोलसो तो वजारे effective लागसे Today you will prepare the mill आजे तमें जमवानू बनाओसो Next one is Tidy up आँ Tidy up पन एक एवोज फ्रेस चे कि जेनो मिनिंग पन clean करवू थाई चे Could you please tidy up my office तमें मेरबानी करी ने मारी office clean करी आपसो Next one is Dust the furniture हवे तमने खबरे जसे के आपणा घर मा रोज आपणे साफसफाई करी आछी है कच्रो वाडता पेले आपणे एक जापटी हूँ एटले के डस्टर लेने आम बद्दूज फरनीचर आवी रिते जापटी है ची है तो आज जापट वूँ एने के वाई छे डस्टिंग करू Dust the furniture जनरली आपणे फरनीचर ने डस्टिंग करिये ची है Hey, please dust the furniture before you leave आपणे आपणी नानी बेबी होई आपणी नानी दिकरी होई के आपणी बहन होई तो एने आपणे उकईये ची आपणा मम्मी पड़ा आपण ने उकेता होई ने के बार जता पहला dusting करी ने जजे धूड कच्रों बदो जापटी ने जजे So, moving to next point Take out the garbage कच्राने बार काड़ो I'm not feeling well So, could you please take out the garbage मने सारू नथी तो सूँ तमें कच्राने बार काड़ी देसो Next one is Do the laundry आपणे कोईने एव केऊ छे के कपडा धोवा Was the cloth एव बोलवा करता Do the laundry It looks good तो आरीते बोली ने तमें तमारा sentence नी effect वदारे सारी बनावी सको छो Could you please do the laundry for me तमें मारा माटे कपडा धोई देसो Please To get dressed आपणे जियार बार जाओ वोई त्यार आपणे तैयार थाये शिये ने नवा कपडा पहरिये शिये Ready थाये शिये Hair ने कॉम करिये शिये तो आप बदी जवस्तुने एकच फ्रेज मां सूखेवासे Get dressed Let's get dressed We have to leave for the party आपणे पार्टी मां जवानू छे आपणे रोज एने पाणी पिवड़ाओ अथवा कोई एक नानू प्लांट हसे तो पण आपणे रोज पाणी तो पिवड़ाओच पड़ाच पड़ाचे एवु केवा मां आवेशे Watering the plant I am watering the plants in my garden Next one is Do the ironing एडले के कपडाने इस्त्री करवी आपणे कपडा धोईये शिये पछी कपड मां मुक्ता पेला आपणे प्रेस करिये शिये इस्त्री करिये शिये तो आना मांटे केवा मां उसे Do the ironing She used to iron her cloths by herself Last one is Fold the cloths एटले के कपडा संकेलवा आपणे कपडा दोई ना किये शिये पछी कपडाने संकेलवा आपन पड़े शे तो आने केवाई छे Fold करवा Fold the cloths We have to fold our cloths in proper way आपणे आपणा कपडाने सर्की रीते संकेलवा जोईए So friends आ एवा बिद्धा सेंटेंस छे के जेने तम्हे रोजनी तमारी Day-to-day लाइफ मां यूस करी सको छो औने आवीज रीते तम्हें फटा फट इंग्लिज बोली सको छो जो तमने मारो आवीडियो गम्यो होई तमारा आवीडियो ने लाइक करो औने तमारा फैमिली औने फ्रेंड साथे Maximum सेयर करो And be connected guys फरी मढ़िये नवा वीडियो साथे नवा कॉंटेंट साथे Thank you for watching Thank you for watching